संगठनों के नेता आपके बच्चों को मरवा रहे हैं। ये बात मैंने पहले भी बताई है, आप इसको फिर ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि इक्कीस साल का नौजवान जिसकी अभी मुश्किल से मूछ दाढ़ी आना शुरू हुआ था, बिल्कुल नया बच्चा, वो सात आठ दस दिन पहले हुरावली में ग्वालियर में मारा गया। उसको कुल्हाड़ियों से, धारदार हथियारों से काट दिया गया। उसके फोटो आप यहाँ देख रहे हैं। नाम उसका पारस जौहरी है। ऐसी घटनाएं बहुत ज्यादा हो रही हैं और ऐसी घटनाओं के जो कारण हैं उनका कोई विश्लेषण नहीं कर रहा है। बेसिकली जितने भी ये S C, S T, O B C के जो लोग हैं और जिन्होंने ये संगठन चला रखे हैं दसियों हजार, इनके नेता लगातार आपके बच्चों को मरवा रहे हैं। आप सावधान हो जाइए। मैंने पहले भी कहा था कैसे मरवा रहे हैं। ये एस सी, एस टी और ओ बी सी के जो लीडर हैं ये सारे बिखरे हुए हैं। इनके दस हजार से ज्यादा संगठन हैं और बीसियों हजार इनके नेता हैं। वो नेता कभी इकट्ठे नहीं होते, मगर नौजवानों को और जो छोटे छोटे बच्चे हैं जो अभी अपनी दुनिया को अच्छी तरह से समझ नहीं पाए हैं, उनको वो सिखाते हैं। उनको जो सिखाते हैं वो ऐसी बातें सिखाते हैं जो भड़काऊ बातें होती हैं और भड़काऊ चीजें होती हैं, और उनको कहते हैं कि हम संघर्ष करना सिखा रहे हैं। एक बार एक बहुत बड़ी सभा में मैंने भाषण दिया था कि भाई आप लोग जो उनको सिखा रहे हैं उससे परिणाम हिंसक आएंगे, मार पिटाई होगी, रिजल्ट नहीं आएगा। तो कई लोगों ने मेरा विरोध करके कहा, तो उन्होंने कहा कि जी हमारे जो लोगों पे अत्याचार होते हैं तो क्या हम इसका मतलब बदला ना लें उनसे, या हम प्रतिरोध ना करें, या हम कोई प्रदर्शन ना करें? आप चाहते हो कि इनको कौन देखभाल करेगा, कौन वहां जाके इनको बचाएगा? तो मैंने उनसे कहा कि आज तक भी आपने किसी को बचाया नहीं है। जब वो मर जाता है या मार दिया जाता है या उस पर हमला होता है तो आप वहां लोगों को भाषण देने के लिए जाते हैं। एक कोर्ट केस होता है, कोर्ट केस की बाद में पैरवी नहीं होती, उसके बाद पैसे नहीं होते उसके पास में, दोबारा कोई वहां जाता नहीं है। आप लोग वीडियो बना के या फोटो बना के या अपने डायलॉग बोल के या अपना चेहरा वहां लोगों को दिखा के कि हम यहाँ आए थे, एक के बाद एक के बाद एक के बाद वहां दसियों तरह के नेता पहुंच जाते हैं। और वहां उस आदमी को बेचारे को समझ में नहीं आता, वो तो गम में डूबा हुआ होता है कि ये लोग मेरी मदद कर रहे हैं या ये मेरी लाश के ऊपर अपना फोटो खिंचवा रहे हैं, या ये मेरी लाश को कैश कर रहे हैं, या ये मेरे बच्चे की मौत पे जश्न मना रहे हैं। क्योंकि एक ही कारण है और एक ही तरह के तुम सारे संगठन हो, तो वहां अलग अलग जाके कर क्या रहे हो? तुम सारे के सारे इकट्ठे होके वहां एक साथ क्यों नहीं जा रहे हो? तुम क्यों अलग अलग वहां पे सारे फोटो खिंचवा रहे हो? क्यों अलग अलग जाके वक्तव्य दे रहे हो? क्यों अलग अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो? क्या अलग अलग हत्या हुई है क्या?
क्या अलग अलग मरा है क्या? या अलग अलग जगह हत्या हुई है क्या? आप इकट्ठे नहीं होते, आपकी ताकत क्या है? रोहित वेमुला को आपने मारा, रोहित वेमुला के अगेंस्ट में आप सारे संगठन नहीं इकट्ठे हुए। जंतर मंतर पे एक ही विचारधारा के एक ही नाम के पांच संगठन एक ही दिन प्रदर्शन कर रहे हैं, अलग अलग कर रहे हैं। अलग अलग संगठनों करने से कौन आपकी आवाज सुनेगा? वो तो नुकसान ज्यादा होगा। आप नौजवानों को और जो बच्चे हैं उनको ले जाते हैं, उनको भड़काते हैं, उनको कहते हैं कि बाबा साहब ने ऐसा किया, बाबा साहब ने ऐसा किया। बाबा साहब ने कभी हिंसा करने के लिए कहा नहीं, और भगवान बुद्ध का तो कोई दूर दूर तक मतलब नहीं है। आप उनको प्रतिकार और, और, और जो संघर्ष करना आप सिखाते हैं, तो संघर्ष के लिए आपके पास संगठन कहाँ है? आप उसकी शेल्टर के लिए तो आते नहीं। आपने सिर्फ उसको पढ़ाया और उसको आपने विरोध करना सिखाया और उसको छोड़ दिया, जा अकेला विरोध कर और जाके पिटे। और दस हजार संगठन आप अलग अलग बना के बैठे हो, वो पिटेगा तो वो आपके पास आएगा, क्योंकि संगठन आपका है तो किसी ना किसी संगठन के पास जाएगा, आपका काम चलेगा। आप वहां रेडियो में, टीवी में अपना फोटो छापोगे। तो आप क्या कर रहे हो? आप लोगों को मरवा रहे हो। बेसिकली अगर आप सारे इकट्ठे हो जाओ और आपका एक ही संगठन हो तो आप वहां जाओ ना जाओ, कोई हत्या होगी नहीं, क्योंकि आपकी आवाज में इतना दम होगा कि फिर किसी की हत्या करने की हिम्मत होगी ही नहीं। तो आप मरवा रहे हो बच्चों को, जो हमारे बच्चे हैं उनकी जिम्मेदारी आपकी है। कोई मार नहीं रहा है, जो मार रहा है उसको ऐसा लगता है इसने मारा तो उसका विरोध है, क्योंकि विरोध में भी आपका फायदा है। कोई मारता है पहले तो आप उसको भड़काते हो बच्चे को, फिर जब वो भड़क जाता है, जाके विरोध करता है तो वो मारा जाता है या घायल होता है, फिर आप आते नहीं हो या झूठ मूठ का वहां अपना जो भी कुछ करके चले जाते हो। अरे आप में इतना बुद्धि और इतना समझ नहीं है कि एक ही कॉज, एक ही बाबा साहब, एक ही बात के लिए आप सारे इकट्ठे होकर एक बात करो, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करो, एक संगठन बनाओ, एक ही एक ही चीज बनाओ। जब आप उसके पीछे संगठन बना के खड़े ही नहीं हो तो उसको भड़का क्यों रहे हो? क्यों उसको आग में झोंक रहे हो? क्यों उसकी हत्या करा रहे हो? सिर्फ इसलिए कि आपके फोटो खींचते रहे, सिर्फ इसलिए कि आप वहां दौड़ के जाओ कि हम तो आए थे। क्या करते हो आप वहां जाके वहां पहुंचते हो और कहते हो ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ। आप उसका विरोध प्रदर्शन नहीं कर रहे हो, आप तो बाकी लोगों के लिए और रास्ता खोले हो भड़काने का। आप कभी ये क्यों नहीं कहते कि ये सारे संगठन एक हो जाए तो हत्या होगी ही नहीं? एक किसी आदमी की हिम्मत नहीं अगर आप सारे संगठन इकट्ठे हो जाएं, एक ही प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, एक ही लीडरशिप हो, एक ही संगठन हो। सैकड़ों तो आपने दलबल संगठन बना रखे हैं, Shakti, tiger, panther, blue panther, नीला पैंथर, लाल पैंथर, और ये टाइगर फोर्स, और ये सेना फोर्स, और ये आ, समता सैनिक दल, और ये आ, वो, वॉलंटियर फोर्स, और ये ब्रिगेड, और ये फलाना सेना, और ये फलानी आ, क्या बोलते हैं आर्मी। इनसे क्या होने वाला है? आपकी अलग अलग फोर्स होने की वजह से आज तक कोई बचा तो है नहीं। आप उसकी मौत पे करने क्या जाते हो? वहां इतना मर गए, हम आ रहे हैं। अरे आप पहले से इकट्ठे हो जाओ, कोई मरेगा ही नहीं। आपको इतनी सी बात समझ में नहीं आती? कितनी बार तो बताई है आपको, कितनी बार समझाया है, आपको समझ में नहीं आती। बच्चों पे बच्चे मरे जा रहे हैं, आप जाके वहां नेतागिरी कर रहे हो। पर नेतागिरी करनी बंद करो, इन बच्चों को बचाना है, इनको भड़काना बंद करो। जब आप इनके पीछे खड़े नहीं हो सकते, जब आप में इतनी अकल नहीं है कि इनके पीछे एक संगठन बना के खड़े हो सकते हैं, तो इनका फायदा क्यों उठा रहे हो?
ये मासूम बच्चे हैं, ये अभी कुछ सीखे नहीं है, ये आपकी राजनीति नहीं जानते हैं। वो पिटेगा तो उसके माँ बाप आपके पास आएंगे, आपकी दुकान चलेगी। अरे आप इनकी लाशों पर अपनी दुकान क्यों चला रहे हो? आप क्या सिखाते हो? आप सिखाते हो कि मनुवादी ने मारा, आप सिखाते हो कि फलाने ने मारा। कोई नहीं मार रहा है, आप मरवा रहे हो। आप उसको सिखा रहे हो मगर आप उसको शेल्टर नहीं दे रहे हो। आपका संगठन नहीं है। अगर पूरे भारत में एक संगठन होगा, एक आवाज होगी, तो कोई आपको छेड़ेगा भी नहीं। फिर आपकी बात भी सुनी जाएगी, फिर आपके काम भी होंगे और इन नौजवानों को रोजी रोटी भी मिल जाएगी, इनको काम भी मिल जाएगा, इनको पैसा मिल जाएगा। आपके दस हजार संगठन होने की वजह से कोई औकात नहीं आपकी, इसलिए कोई आपको ना रोजगार देता है ना आपकी बात सुनता है। ऊपर से जहीं कहीं अगर कोई प्रतिकार करे तो उसको मारते और हैं। क्या बात हुई वहां पर? बाबा साहब की स्टैचू के ऊपर किसी ने अपशब्द कहा, बाबा साहब को अपशब्द कहा। वो जो नौजवान था उसे समझ नहीं थी कि क्या प्रतिकार करना चाहिए क्या नहीं। आपने उसको सिखाया उल्टा। कभी आपने ये सिखाया नहीं कि बाबा साहब ने लड़ने के लिए नहीं कहा है, संघर्ष करने के लिए कहा है। संघर्ष में और लड़ाई में जमीन आसमान का अंतर होता है। और बाबा साहब ने कहा है कि संगठित रहो, तो संगठित करने में तुम्हें संगठित होना है। ये जो दस हजार संगठन तुमने बना रखे हैं, इसके लिए बाबा साहब ने नहीं कहा है। अपनी अकल को खोलो, अपने अकल के दरवाजों को खोलो और इन नौजवानों को मरवाना बंद करो। इन नौजवानों की हत्या पर रोटी खाना बंद करो। इन नौजवानों की हत्या पे राजनीति करनी बंद करो। इन नौजवानों की हत्या पे खून पी पी कर इनका जो तुम नेता बने घूम रहे हो उसको बंद करो। दुनिया भर के तुमने संगठन चला रखे हैं, सामाजिक हैं, धार्मिक हैं, राजनीतिक हैं, फलाना है, फलाना है, फलाना है। तो तुम्हें इतनी अकल नहीं है कि बच्चे मर रहे हैं, इकट्ठे हो जाओ तो बंद करो इसको। तुम करोगे क्या? तुम्हारे बस की है क्या? कम से कम ये लाशें नहीं आएंगी। कितना समाज में दुख होता है। एक किसी का बच्चा मरता है, बीस बच्चे वैसे मर जाते हैं। वो बच्चा कहीं नौकरी करेगा, इक्कीस साल का लड़का, उसका अभी दाढ़ी नहीं आई, मूछ नहीं आई। तुम जाके वहां संघर्ष करोगे, जाके वहां वीडियो कॉल करोगे, वहां नेतागिरी करोगे, भाषण करोगे, हम एस पी को ऐसा कर देंगे, हम डी एस पी को ऐसा कर देंगे, हम मुख्यमंत्री को ऐसा कर देंगे। तो किसी को करने की क्या जरूरत है? तुम अपने आप को ठीक कर लो। एस पी डी एस पी को तुम करोगे क्या? कितने एस पी डी एस पी को ठीक करोगे? तुम्हें अपने संगठन ठीक नहीं होते। और मैं नौजवानों से भी कहता हूं कि इनके चक्कर में मत आओ, डंडा उठाओ और इनको पेलना शुरू करो। जब तक तुम ने, इन नेताओं को पेलोगे नहीं, ये तुम्हें अच्छी बातें नहीं बताएंगे। ये कभी नहीं कहते कि सारे नौजवानों का एक संगठन होना चाहिए। अगर सारे नौजवान सब एक संगठन में होते, सारे नौजवानों का एक संगठन होता, सारे भारत का एक संगठन होता, S C S T O B C का, तो तुम्हें समस्या नहीं होती। सारी चीजें तुम्हारी यहाँ मिलती, पढ़ाई भी मिलती, शिक्षा भी मिलती, पैसा भी मिलता, नौकरी मिलता, रोजगार मिलता। नौजवानों समझो इस बात को, अपनी लाशें मत गिराओ, बहुत कीमती हो समाज के लिए। बड़ी मुश्किल से कोई बच्चा पढ़ लिख के माँ बाप की आंखों का तारा बनता है। इनकी जरा सी बात में आके वहां हत्या हो जाती है, माँ बाप पूरी जिंदगी रोते हैं। इन नेताओं को कुछ नहीं बिगड़ने वाला। एक डंडा उठाओ और इनको अच्छी तरह से इनकी खबर लो, इनसे देखो जो बच्चे मर रहे हैं वो क्यों मर रहे हैं, तुम इकट्ठे क्यों नहीं होते हो? निकम्मे लोगों, तुम आधे बुद्धिजीवी लोग हो, तुमको शर्म नहीं है, तुमको तमीज नहीं है, बच्चों पे बच्चे मरवाए जा रहे हो। रोहित वेमुला मर गया, वो डॉक्टर मर गई, ये बच्चा मर गया, कितने बच्चे मरे हैं। गाड़ी उठाते हो और वहां नेतागिरी करने पहुंच जाते हो। माइक उठाया और हम यहाँ आए हैं, क्यों आए हैं? उसकी लाश पे स्पीच देने के लिए आए हैं। अरे तुम पहले क्यों नहीं करते ये काम? लाश गिरे ही ना, बच्चा बच्चा मरे ना। अगर तुम पहले ही जाके सबको इकट्ठा हो जाओ और सारे इकट्ठे हो जाओ तो तुम्हें जाने की जरूरत ही क्या है? तुम्हें समझ में नहीं आती इतनी सी बात। कितने बच्चे मरवाओगे अभी तुम?